वेरी गुड इवनिंग, कैसे हैं सभी के सभी। आज की कहानी होने वाली है 5.1 यानी प्रश्नावली 5.1 की अंत, ठीक है। तो आज लास्ट क्लास रहेगी, 5.1 खत्म करेंगे और कल से हम स्टार्ट करने वाले हैं। क्लास के लास्ट में बताऊंगा कल से हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलो फटाफट से जो है कहानी को खत्म कर देते हैं। 26वें क्वेश्चन से बच्चे हमें सॉल्व करना है, लेकिन 25वां क्वेश्चन जो है मैंने आपको दिया था होमवर्क। आई होप सब लोगों ने, बच्चों ने होमवर्क किया होगा और इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में दिया होगा। बट इस क्वेश्चन का आंसर मैं यहाँ पे बता देता हूँ, सॉल्यूशन बता देता हूँ ताकि आप लोग परेशान ना हो, ठीक है। यहीं से कहानी चालू करते हैं यार। फटाफट से कॉपी पेन जब तक लेके तैयार हो जाओ, जितने ही बच्चों ने ये होमवर्क क्वेश्चन कर लिया था। तो अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये क्या है मेरा x not equal to zero, मतलब जीरो के बराबर जब नहीं है, यानी कि जब ग्रेटर देन जीरो है या फिर आपका लेस देन जीरो है, तो उस केस में आपके पास यही फलन होगा और ये फलन इन दोनों ही केसेस में सतत होता है, आपको पता है ये बात, है ना। यहाँ पर दोनों ही केस में x ग्रेटर देन जीरो के केस में भी ये सतत होगा और लेस देन जीरो के केस में भी सतत होगा, ये बात हमने ऑलरेडी पहले देखी थी। X is equal to zero पर ये अपने मान बदल रहा है, तो चलो चेक कर लेते हैं x is equal to zero पर इसकी सांतत्यता को, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे भाई, उत्तर तो नहीं लिखेंगे, खैर सोल्यूशन लिखेंगे, हल लिखेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो हल देख लेते हैं भाई। तो x is equal to zero पर सांतत्यता की जांच देख लेते हैं। X is equal to पर सांतत्यता की जांच, सांतत्य की जांच, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं भाई क्या जांच करनी है हमें। तो हमें एल एच एल करना पड़ेगा सबसे पहले। एल एच एल बोले तो लिमिट x टेंड्स टू कहाँ से कहाँ तक भैया, zero, zero x is equal to zero पे कर रहे हैं तो जीरो माइनस पे देखेंगे, है ना, एफ ऑफ एक्स। इसी तरह आर एच एल की यहाँ पे बात करेंगे बच्चे। आर एच एल के अंदर क्या करेंगे हम, limit x tends to zero plus, ठीक है, f of x value put कर देते हैं यार। जीरो माइनस का मतलब जीरो से कम और जीरो से ज़्यादा, दोनों ही केस में आपको पता है कि ये वैल्यू यहीं पे मिलने मिलने वाली है मुझे, दोनों ही केस में ये वाली वैल्यू मिलने वाली है। तो ये हो जाएगा limit x tends to zero minus और ये हो जाएगा मेरा sine x minus cos x, ठीक है। और यहाँ से मुझे मिलेगा limit x tends to zero plus और यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा भाई, sine x minus cos x. क्यों? क्योंकि जीरो से कम और जीरो से ज़्यादा दोनों ही केस में, यानी कि जीरो से कम और जीरो से ज़्यादा दोनों ही केस में यही वाला फलन मुझे मिलने वाला है। एक्स की जगह पे जीरो पुट कर देंगे यहाँ पर, तो मुझे क्या मिलेगा देखो, तो साइन जीरो तो जीरो हो जाएगा मेरे पास, माइनस वन मिलेगा, तो ये माइनस वन हो गया। यहाँ पर भी साइन जीरो जीरो और कॉस जीरो वन, तो यहाँ पर भी जीरो माइनस वन यानी कि माइनस वन मिलेगा। फाइनली हम दोनों जगहों पे देखो मेरे पास एल एच एल और आर एच एल का मान बराबर आ चुका है। हेलो बिल्लू, कैसे हो?
तो बच्चे यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो मेरे को मिल जाता है भैया एफ ऑफ जीरो की बात करेंगे। एफ ऑफ जीरो मतलब कि जब मैंने x का मान जीरो रखा है, x के मान के जीरो पे डायरेक्ट मान दे के रखा हुआ है माइनस वन। मैं देख पा रहा हूँ कि एल एच एल भी माइनस वन है, आर एच एल भी माइनस वन है और जीरो एफ ऑफ जीरो भी माइनस वन है, है ना। एल एच एल बराबर है आर एच एल के और बराबर ये एफ ऑफ जीरो के, क्योंकि ये सब कुछ बराबर हो गया तो हम क्या बोल सकते हैं कि अतः फलन, अतः फलन एफ एक्स क्या है भाई, सतत है। बात समझ में आ गई, क्या हो गया भाई, फलन मेरा क्या हो गया, सतत हो गया। यहाँ तक किसी को भी दिक्कत, ठीक है। तो आर के सभी मान के लिए, यानी कि अगर मैं बात करता हूँ आर के जो सभी मान है, सभी वास्तविक संख्याओं के लिए परिभाषित था ये, और यहाँ पर ये क्या होने वाला है, सतत, है ना। जितने भी नए बच्चे जुड़ रहे हैं टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही रेगुलर बच्चे अब आपको रेगुलर वीडियोस मिलने वाली हैं, रेगुलर हम क्लासेस यहाँ पे करने वाले हैं, तो कोई भी टेंशन वाली बात नहीं है। हेलो मिस्टर खान, कैसे हैं भाई? तो फाइनली क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर 29 तक के लिए एक कॉमन क्वेश्चन है, ठीक है। क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन ये है कि इसमें आपको k के मानों को ज्ञात करना है। k का अगर एक मान आ रहा है तो एक मान ज्ञात करना है, एक से ज्यादा आ रहा है तो एक से ज्यादा मान ज्ञात करने हैं। बच्चे बेटर है पहले से, ठीक है, रिकवर हो रहा है, ठीक है। <coughs> सो ताकि प्रदत्त फलन निर्दिष्ट बिंदु पर सतत हो। कौन सा कौन सा बिंदु? तो x is equal to pi by two पर। ऐसा अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग बिंदु पर फलन दिए होंगे और उसकी सततता दी होगी किसी भी बिंदु पर, ठीक है। निर्दिष्ट बिंदु लिखा हुआ है यहाँ पर, किसी भी बिंदु पर यहाँ पे सततता यहाँ पर बताई गई होगी। तो यहाँ पे आपको पता है कि अगर फलन सतत है तो एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर क्या होता है मेरा, एफ ऑफ वो बिंदु, है ना, ये बात हम जानते हैं। तो आप आराम से निकाल सकते हो यार, एल एच एल निकाल लो। तो एल एच एल की बात करूं, देखो x not equal to ये है, यानी कि यहाँ पर x is equal to मेरा पाई प्लस भी मिलेगा मेरे को, पाई बाई टू प्लस भी मिलेगा, यानी कि ग्रेटर देन अगर यहाँ पे बात करता हूँ मैं तो यहाँ पे x greater than pi by two भी मुझे यहीं पे मिलेगा और x less than pi by two भी यही मिलेगा। इसका मतलब कि एल एच एल के केस में भी मेरे पास यही वाला फलन मिलेगा और आर एच एल के केस में भी यही वाला फलन मिलेगा। लेकिन f of pi by two यानी कि जब x के अंदर हम पाई बाई टू का मान रखेंगे तब हमें ये फलन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एल एच एल को उठा लेते हैं और दूसरा हम क्या उठा लेते हैं, f of pi by two को उठा लेते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर सकते हैं कि भाई R H L H L बराबर हो जाएगा आर एच एल के और ये बराबर हो जाएगा किसके, f of pi by two के, है ना। चूंकि क्या है, इस बिंदु पर सतत है तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, मेरे पास रिजल्ट आ जाएगा। ये रिजल्ट आ जाएगा, इसमें से कोई भी दो उठा लीजिए, इनको उठा लेते हैं अपन। तो हम आर एच एल को ले लेते हैं पहले, आर एच एल हो जाएगा limit x tends to pi by two plus f of x. इसको सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिलने वाला है भाई, देख लेते हैं। चलो, limit x tends to pi by two plus, pi by two plus मतलब पाई बाई टू से बड़ा, बड़े में यही फलन आएगा, तो k cos x बटे में pi minus two x. Clear है, ये रहा मेरे पास। और यहाँ पर हमको करना क्या है, x की जगह पे पाई बाई टू पुट कर देना है, है ना। क्या करेंगे बच्चे, hello Gopal good evening, hello Anamika very good evening बच्चे। बस यहाँ पे x की जगह पाई बाई टू पुट कर दीजिए, देखिए मेरे पास क्या रिजल्ट आ रहा है यहाँ पे, ठीक है, पुट करें, ठीक है। तो जैसे ही मैंने यहाँ पर x की जगह पे पाई बाई टू पुट किया तो देखो cos 90 पे जीरो हो गया और यहाँ पर भी जीरो हो गया। यार यहाँ पे तो गड़बड़ हो गई कहानी, अब क्या करें बताओ, कोई बताएगा मेरे को? कोई हीरो हीरा लाल है मेरा यहाँ पर? देखो जैसे ही मैं यहाँ पर पाई बाई टू का वैल्यू डायरेक्ट पुट करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्ट वैल्यू पुट कर दिया मैंने यहाँ पाई बाई टू, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट, नीचे जीरो बन जाएगा, है ना। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं बच्चे, एक छोटी सी क्वांटिटी ले लेते हैं और h प्लस में खेलेंगे यहाँ पर हम, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम रखेंगे x is equal to c plus h, ठीक है, c प्लस एच में खेलेंगे यहाँ पर। और जहाँ पर हम बोलेंगे कि x बराबर c या फिर x c बनता जाएगा जैसे जैसे h मेरा जीरो बनता जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं चाहूँ तो इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ limit h tends to zero, ठीक है, h टेंड्स टू जीरो। कब करूंगा भाई h टेंड्स टू जीरो, जब जब मेरा c क्या हो, x की जगह पे क्या आ जाएगा बच्चे, c प्लस एच, ठीक है। ये बात हम ऑलरेडी देख चुके हैं पहले भी, है ना। तो चलो उसको सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पे। अब ब्लू पेन उठा रहा हूँ मैं, ध्यान से देखना। अब बस f of c plus h है, तो यहाँ पर हम इसकी जगह पे क्या लेंगे, हम इसको लेंगे, ठीक है, यहाँ पर ये वाला फलन ले लेंगे। सो, यहाँ से अगर मैं बात करता हूँ तो मुझे क्या मिलने वाला है भाई, यहाँ से मुझे मिलने वाला है ये रहा k cos, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास क्या, c प्लस एच, और बटे में क्या आ जाएगा मेरे पास, ये आ जाएगा पाई माइनस टू और ये हो जाएगा c प्लस एच। क्लियर, क्या आ जाएगा मेरे पास, c प्लस एच। हाँ, k बटे दो आया, चलो ठीक है भाई देख लेते हैं। अब फाइनली यार इसको ओपन कर लो, ठीक है, इसको ओपन करेंगे अपन, तो इसको ओपन करने पे हमें क्या मिलने वाला है, अच्छा यहाँ पे हमने लिमिट नहीं लिखा, लिमिट लिख देता हूँ मैं, limit x tends to sorry h tends to zero, ठीक है। तो ये आ जाएगा limit h tends to zero, और ये वाला वैल्यू कितना आ जाएगा मेरे पास भाई, इस वाले इस वाले वैल्यू का मान कितना आ जाएगा मेरे पास, इस वाले वैल्यू का मान मेरे पास आ जाएगा भाई, चलो साइलेंट है फोन, तो के और cos c प्लस एच क्या खुलेगा भाई, तो ये हो जाएगा cos c cos h minus sine C sine h. हम्म और ये हो जाएगा pi minus two C minus two h. Clear है? अब पुट कर दो यार एच की जगह पे जीरो, जैसे ही एच की जगह पे जीरो पुट कर दोगे तो ये एच जीरो, यहाँ से तो कॉस सी बचेगा तो के कॉस सी। क्लियर है? वैसे हम कॉस सी पे कर रहे हैं कि कॉस पाई बाई टू पे कर रहे हैं? सी सी क्यों ले रहा हूँ मैं यार, मैं सी क्यों ले रहा हूँ, मेरे पास तो बिंदु दे के रखा हुआ है ना। पाई बाई टू प्लस ये करेंगे अपन, ठीक है। मैं वही सोच रहा था कि आखिर मैं सी क्यों लेके रख रहा हूँ यहाँ पे। इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करूँगा बच्चे। हाँ, तो पाई बाई टू प्लस सी था मेरे पास यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर भी क्या आ जाएगा मेरे पास, pi by two plus C नहीं एच, ठीक है, पाई बाई टू प्लस एच। अब ठीक है, सो पाई बाई टू है, नाइन्टी माइनस थीटा बच्चे क्या हो जाएगा, कौन बताएगा? हम्म हाँ, कॉस नाइन्टी प्लस एक्स, बिल्कुल सही। तो नाइन्टी प्लस एक्स क्या हो जाएगा बताओ, किसको पता है भाई यहाँ पे? <coughs> कॉस नाइन्टी प्लस एक्स साइन होगा कि माइनस साइन होगा, सबसे पूछ रहा हूं भाई। Cos ninety plus x sine h होगा कि माइनस साइन एच होगा, जल्दी बताओ। माइनस साइन एच होगा कि नहीं होगा भाई? ये कौन सा आ गया, सेकंड, सेकंड आ गया ना मेरे पास। सेकंड के अंदर क्या होता है, कॉस मेरा नेगेटिव होता है, ठीक है। <coughs> हाँ बिल्कुल सही। तो ये छोटी मोटी चीजें ध्यान रखिएगा इनका। यहां पर करेंगे तो दो का अंदर गुणा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पाई माइनस, ठीक है, पाई माइनस ये क्या हो जाएगा, ये आपस में कट जाएगा, ठीक है, तो ये बचेगा माइनस का पाई और माइनस का टू एच, तो ये तो कट गया आपस में, ठीक है। और बस यहाँ से हम क्या कर देंगे, बाहर आ जाएगा बच्चे मेरे पास, देखो माइनस का के बटा दो बाहर आ जाएगा, ठीक है, माइनस का के बटा, अच्छा ये ऊपर भी माइनस है नीचे भी माइनस है, तो ये तो आपस में कट जाएगा माइनस माइनस, मेरे पास बचेगा limit h tends to zero sine h बचा आ, बचा नहीं बटा एच, ठीक है, और इसका मान आपको पता है वन होता है, तो यहाँ से आपके पास कुल मिलाकर आ गया के बटा दो। तो इस तरीके से बच्चे आप जो है के बटा दो यहाँ से निकाल लोगे, ठीक है। और के पाई बाई टू पे मेरे पास कितना है, तीन है, ठीक है। और इसके बाद हम निकालेंगे एफ पाई बाई टू पर वैल्यू, तो एफ पाई बाई टू पे मेरे को डायरेक्ट वैल्यू तीन दे के रखी हुई है। देखो एफ का मान x is equal to pi by two पर डायरेक्ट कितना वैल्यू दे के रखा हुआ है, तीन, और हमें पता है कि ये दोनों क्या है, बराबर। बस इसके बाद दोनों को बराबर रख लेंगे तो आर एच एल बराबर f of pi by two आ जाएगा। तो यहाँ से आ गई थी मेरी के बटा दो और यहाँ से आ गई थी तीन, तो के बराबर कितना आ गया मेरे पास, छः। ये रहा मेरे इस प्रश्न का सही उत्तर।
<coughs> बिल्कुल सही mister Khan, absolutely correct. Hello Mishri, very good evening. Hello hello Vivek भाई, रेगुलर क्लास में रहिएगा, ठीक है। हालांकि मैं ही रेगुलर नहीं रह पाया ड्यू टू सम, ठीक है, due to some due to some due to some due to some तबीयत खराब <laughs> ठीक है। चलो अगला भी क्वेश्चन वही है, 26 से 29 तक वही है, के के मान ज्ञात करने, ठीक है। अब वहां पे क्वेश्चन हमारा ऐसा फंस गया कि हमें पूरा का पूरा उसको pi by two plus c pi by two plus h इस फॉर्म में करना पड़ा। ऐसा हमेशा नहीं होगा। जैसे यहाँ पर तो ये तो सिंपल सा क्वेश्चन हो गया, यहाँ पर भी आपको पता है कि x is equal to दो पर क्या है, सतत है, है ना। अगर ये इस पे सतत है तो हम क्या बोलेंगे कि भाई एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर एफ ऑफ टू। बस यहाँ से कोई भी दो उठा लेते हैं तो आर एच एल को ही उठा लेते हैं डायरेक्ट। तो आर एच एल जैसे ही हम उठाएंगे, या एल एच एल को और आर एच एल को दोनों को उठा लेते हैं। यहाँ से आर एच एल उठाएंगे तो ये आ जाएगा limit x tends to two plus f of x, limit x tends to two plus, two plus मतलब दो से बड़ा, दो से बड़े में कितना वैल्यू है, तीन है। तो यहाँ पे आप चाहे दो एक्स का कुछ भी मान पुट कर दो, ये तीन आएगा। इसके बाद एल एच एल उठा लेते हैं अपन, तो ये आ जाएगा limit x tends to two minus f of x, तो ये हो जाएगा limit x tends to two minus, ठीक है, टू माइनस मतलब दो से कम, x दो से कम होना चाहिए, x दो से कम में के एक्स स्क्वायर है, तो ये लिख दिया मैंने के एक्स स्क्वायर। तो यहाँ से k आ जाएगा, दो की जगह पे x रख देंगे तो ये कितना हो जाएगा भाई, दो का स्क्वायर, यानी कि हो जाएगा फोर के। और आपको पता है कि भाई यहाँ से क्या हो जाएगा, इक्वेशन नंबर वन या समीकरण एक से आप क्या बोल सकते हो, समीकरण एक से ब्लू पेन ले लूं, समीकरण समीकरण एक से बोल सकते हो कि भाई तीन जो होगा वो फोर के के बराबर होगा, तो के बराबर आ जाएगा तीन बटे चार, यस और नो, ये रहा मेरा आंसर, तीन बटे चार। आया कि नहीं आया जल्दी बताओ। संडे को एक चैप्टर मैराथन करवा दो, करवाएंगे बच्चे, ठीक है। एक से पाँच तक के चैप्टर आपके अभी वन शॉट्स भी आएंगे, मैराथन भी कराएंगे। अभी मैराथन की उतनी ज़रूरत है नहीं, है ना, तो ज़बरदस्ती का हमें मैराथन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। जो अभी हमने पढ़ा है उसकी उसकी रिवीजन कीजिए अभी आप इन संडेज़ को। तो जैसे ऐसे आपके जैसे आपके जो एग्ज़ाम्स आएंगे ना, त्रैमासिक एग्ज़ाम आएंगे, तो आप मुझे ज़रूर शेड्यूल ज़रूर बता दीजिएगा। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर शेड्यूल बता दीजिएगा अगर आपके पास शेड्यूल आ चुका है, ठीक है, कि आपके त्रैमासिक एग्ज़ाम कब से हैं, है ना, और उसमें कितने चैप्टर्स आ रहे हैं आपके मैथ्स के, वो मुझे आप ज़रूर बता दीजिएगा इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, ताकि मैं उसके अकॉर्डिंग आपके कुछ लेक्चर्स प्लान कर सकूँ, ठीक है। और मुझे ज़रूर बताइएगा आपका बोर्ड कौन सा है, ये भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। कमेंट सेक्शन में अपना बोर्ड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ठीक है, अपना कमेंट सेक्शन में अपना बोर्ड बता दीजिएगा कि कौन से बोर्ड से हैं आप, ठीक है। और आप बता दीजिएगा भाई कि कितने चैप्टर आ रहे हैं, कितने चैप्टर हैं, ठीक है, किसके अंदर, त्रैमासिक एग्जाम के अंदर। त्रैमासिक एग्जाम जो होंगे ना आपके, अभी क्वार्टरली एग्जाम्स होंगे, उसके बारे में बात कर रहा हूँ। कितने चैप्टर्स आ रहे हैं, ठीक है, कितने वन एक से लेकर कितने चैप्टर आ रहे हैं कुल। और एक और चीज़ बोल रहा था ना, कब से हैं, अगर ये डेट्स आ गई हैं तो ये भी ज़रूर दे दें, है ना, नहीं तो इतनी डेटा जो है टीचर से पूछ के बता दें, तो यहाँ पे आपको यहीं पे पूरी की पूरी तैयारी करवा दूंगा मैं। हाँ चलो ठीक है, मुझे एक बार ये वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट सेक्शन ओपन हो जाएगा, तब लिख दीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 28 पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर 28 में पे, ठीक है। तो अगेन यहाँ पर बोला जा रहा है x is equal to pi पर क्या है मेरे पास, x is equal to pi पर फलन सतत है। तो यहाँ से मैं क्या बोल सकता हूँ कि भाई एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर एफ ऑफ पाई, हाँ या ना, ये बात मैं बोल सकता हूँ। मुझे दिख रहा है कि पाई से बड़े और पाई से छोटे में मेरी अलग अलग वैल्यूज़ है, तो चलो भाई यहाँ पे हम रख लेते हैं। सो यहाँ पे <laughs> एल एच एल निकाल लेते हैं सबसे पहले, तो ये हो जाएगा limit x tends to pi minus f of x. R H L को उठा लेते हैं तो ये हो जाएगा limit x tends to pi plus f of x, ठीक है। चलो वैल्यूज़ निकाल लेते हैं यार जल्दी से। तो यहाँ पे limit x tends to pi minus, pi minus मतलब पाई से कम में, पाई से कम में के एक्स प्लस वन है, के एक्स प्लस वन, बस यहाँ पे पाई रख दो तो ये हो जाएगा के पाई प्लस वन, ठीक है। ये वैल्यू आ गई के पाई प्लस वन। यहाँ से अगर हम बात करते हैं तो ये आएगा limit x tends to pi plus, क्या रहेगा भाई, limit x tends to pi plus, pi plus क्या हुआ, फाइव के आएगा, फाइव कैसे आएगा, के पाई आएगा ना। इसी तरीके से यहाँ पे जब हम ये रखेंगे तो ये आएगा कॉस एक्स, कॉस एक्स, और ये हो जाएगा बच्चे कॉस पाई, कॉस पाई होता है माइनस वन। बस यार वैल्यू पुट कर दो, ये समीकरण एक बोल सकते हो तो इसको समीकरण एक बोल दो, और यहाँ पे लिख दो समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो ये हो जाएगा मेरे पास के पाई प्लस वन बराबर माइनस वन, ये उधर चला जाएगा तो ये बन जाएगा बच्चे मेरे पास क्या, के का मान निकालना है मेरे को, तो माइनस दो बटा पाई हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, हाँ भाई माइनस दो बटा पाई आया कि नहीं आया आपके? <laughs> वो पानी से नहीं होगा सही बच्चे, वो गला खराब ही है।
अभी यही वाला क्वेश्चन अगर सीयूईटी में आया होता, यही वाला क्वेश्चन सीयूईटी में आया होता तो इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती हमें। इसी क्वेश्चन की अगर मैं बात करता हूं तो ये मैं उठाता हूं पिंक पेन। देखो सीयूईटी में आया होता, हमें पता है कि एलएचएल और आरएचएल में अलग अलग वैल्यू है। डायरेक्ट आपने क्या किया होता है, इसके अंदर पाई वैल्यू पुट की, इसके अंदर पाई डायरेक्ट वैल्यू पुट की, इसके अंदर पाई पुट की, ये आ गया मेरे पास के पाई प्लस वन, बराबर में रख दिया भाई डायरेक्ट कॉस पाई यानी माइनस वन, यहाँ से डायरेक्ट आपने के बराबर निकाल लिया माइनस टू बटा पाई, खत्म। इतना ही करना होता है। उसके लिए हमें ये सब लिखने की ज़रूरत नहीं होती, ये बातें हमें पता है पहले से, ये पूरी इतनी रामायण लिखने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मुझे पता है कि मैं जब पाई माइनस की बात कर रहा हूँ तो मैं लेस देन वाला लूँगा और उसमें पाई पुट करूँगा, जब ग्रेटर देन की बात हो रही होती है तो ये तो देखो सीयूईटी का जब आएगा तो क्वेश्चन तो ऐसे ही रहेंगे आपके, लेकिन तरीका सॉल्व करने का क्या होगा ये होगा। बात समझ में आ रही है? लेकिन उसके पहले आपको पता तो होना चाहिए कि आखिर ये हम कर क्या रहे हैं, ये बेसिक तो पता होने चाहिए ना। इसीलिए सीयूईटी के साथ पहले आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए और उसके साथ ही हम देखेंगे कि सीयूईटी के एग्जाम में इन क्वेश्चंस को कैसे टैकल किया जाता है। लेकिन उसके पहले आपके पास जो नॉर्मल तरीका है उसको सॉल्व करने का, जो बोर्ड के एग्जाम के अकॉर्डिंग भी इंपॉर्टेंट है और आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए भी इंपॉर्टेंट है। अभी मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा कि देखो ये ऐसे कर लेंगे, ये ऐसे कर लेंगे, तो आप रट लोगे इसको। इसको रटना नहीं है ना, ऐसा क्यों कर रहे हैं ये आपको पता होना चाहिए, और वो तरीका यहाँ पर है जो मैं सिखाता हूँ, ठीक है। <coughs> Thank you so much Mishri, बिल्कुल बिल्कुल रखेंगे यार, ठीक है। चलो, तो अगर मैं इस क्वेश्चन को डायरेक्ट करना चाहूं तो मैं कैसे करता? अगर मेरे को सीयूईटी में ये वाला क्वेश्चन आया होता तो भाई मैं देखता कि लेस देन में ये है, ग्रेटर देन में ये है, तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट के एक्स में फाइव रखता तो ये आ जाता मेरे पास फाइव के प्लस वन बराबर, और यहाँ पर मैं रख देता एक्स की जगह पे फाइव, तो पंद्रह माइनस पंद्रह तो ये तो जीरो हो जाता, तो के बराबर आ जाता माइनस एक बटा पाँच। बोलो हाँ या ना? हाँ, क्या हुआ, गड़बड़ कर दिया क्या कुछ मैंने? पक्का? पाँच दिया पंद्रह में दस, अरे दस है क्या इधर? हाँ, माइनस वन इधर होता तो के बराबर नौ बटे पाँच आ जाता, ठीक है। तो इस तरीके से आप डायरेक्ट कर लेते अगर मेरे को करना होता इसको सीयूईटी के हिसाब से, लेकिन मेरे को इसको करना है क्लास ट्वेल्थ के हिसाब से। तो देखो भाई इसकी कहानी कैसे होएगी, चलो उसको देख लेते हैं। तो आप बोल रहे हो कि भाई x is equal to five पर सतत है, अगर ये इस पे सतत है तो हमको पता है कि एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर एफ ऑफ फाइव होगा, हाँ या ना? इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो भाई, और बस यहाँ से हमको पता है एल एच एल और आर एच एल में अलग अलग मान है, तो इन्हीं दोनों को उठा लेते हैं। तो एल एच एल उठा लिया अपन ने, limit x tends to five minus f of x, ठीक है, और इसी तरह आर एच एल को उठा लिया अपन ने, limit x tends to five plus, five plus मतलब फाइव से थोड़ा सा बड़ा, एफ ऑफ एक्स।
तो लिमिट x टेंड्स टू जब फाइव माइनस किया, फाइव माइनस का मतलब ये हो गया कि पाँच से कम में x क्या, एफ एक्स क्या होगा, पाँच से कम में एफ एक्स होगा के एक्स प्लस वन। बस यहाँ पुट कर दिया x की जगह पे तो ये हो जाएगा फाइव के प्लस वन, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर आ जाएगा मेरे पास limit x tends to five plus मतलब कि पाँच से बड़े में three x minus five, three x minus five, five put करेंगे, पाँच दिया पंद्रह में से पाँच जाएगा तो दस, और हमें पता है समीकरण एक से, समीकरण एक से फाइव के प्लस वन बराबर हो जाएगा दस के, और यहाँ से के बराबर आ जाएगा नौ बटे पाँच, खत्म। क्लियर? हम्म, बात समझ में आ रही है कि नहीं? क्लैरिटी है भाई सबको? पक्का श्योर? जितने बच्चों को समझ में आ जाए अंगारे लगाते जाना, ताकि समझ में आ जाए मुझे भी कि आपको समझ में आ गया, ठीक है। उनतीस क्वेश्चन तक खत्म हो गया, क्वेश्चन नंबर तीस आ गया भाई हमारे पास। क्वेश्चन नंबर तीस में बोला जा रहा है ए तथा बी के मानों को ज्ञात कीजिए। यहाँ पर ए और बी के मान ज्ञात करने हैं, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपको ट्राई करना है अभी, क्लास में ही ट्राई करना है इसको अभी आपके पास, ठीक है। और जितने बच्चे रिकॉर्डेड में देख रहे हैं पॉज करके जरा इसको ट्राई करो, क्लियर। अभी फिलहाल जितने लाइव देख रहे हैं भैया लाइव में ट्राई करो इसको, ए और बी के मान निकालो जरा फटाफट से, बताओ कहाँ निकलेगा। यहाँ पर ये बताया नहीं गया कि कौन से बिंदु पर यह सतत है, लेकिन ये बोल रहा है सतत है। तो कोई फलन सतत कब होता है? जब वो अपने सभी बिंदुओं पे सतत हो। लड़कियां ट्वेल्थ में कम लेती हैं मैथ्स, अच्छा कोई बात नहीं यार, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। बहुत सारी लड़कियां भी अभी साइंटिस्ट बन रही हैं, इंजीनियर बन रही हैं, बड़े बड़े कंपनीज में जा रही हैं, ठीक है, सीए कर रही हैं, तो सीए के लिए भी वो मैथ्स ले लेती हैं, कॉमर्स मैथ्स ले लेती हैं, बीसीए कर रही हैं, ठीक है, तो उसके लिए वो कॉमर्स मैथ्स ले लेती हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। सो, अगर मैं इसकी बात करता हूँ, <coughs> हाँ आ जाएंगे अब धीरे धीरे पढ़ने लग जाएंगे भाई। आप लोग भी शेयर करते रहना अपने क्लास के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनको बताओ कि आ जाओ यार क्लास में, सर पढ़ा रहे हैं एकदम शुरू से। सो, ए और बी बताना है आपको। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन कि भाई इस फलन एफ एक्स द्वारा परिभाषित फलन पर एक सतत फलन हो, ठीक है। ए और बी के ऐसे मान बताने हैं मुझे। <laughs> आ जाएंगे बच्चे, आ जाएंगे, अभी धीरे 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 बढ़ेंगे। मैथ्स तो एक ऐसा सब्जेक्ट है, मुझे पता है लड़कियां ज़्यादातर बायो ही लेती हैं, ठीक है। मुझे तो बायो और मैथ्स दोनों पसंद था, लेकिन अगेन मैथ्स से एक अलग ही प्यार है, तो मैथ्स जिंदाबाद, ठीक है। <laughs> सो, अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि एक फलन सतत कब होता है, जब वह अपने सभी प्रांत के सभी बिंदुओं पर सतत हो। ये बात हम जानते हैं, हाँ या ना? ठीक है, कोई फलन कब सतत होता है? जब वो अपने प्रांत के सभी बिंदुओं पर सतत हो। अब कोई फलन असतत कौन से बिंदुओं पे हो सकता है? जहां पर वो फलन चेंज हो रहा हो, जहां पर वो फलन बदल रहा हो। और मुझे कोई देख के बताएगा कि कहां कहां पर फलन का मान बदल सकता है? देखो एल एच एल, जब x दो से कम है तो पांच दिखा रहा है, जब x दो से ज्यादा है तो ये दिखा रहा है, मतलब कि x is equal to two पर फलन बदलता है। ठीक है, दूसरा x लेस देन टेन पे ये है, x ग्रेटर देन टेन पे ये है, मतलब दस पे भी बदल रहा है। तो हमें इन दो बिंदुओं पर बस चेक कर लेना है बच्चे, ये दो बिंदुओं पे हमें चेक कर लेना है, और इन दो बिंदुओं पे अगर ये सतत है तो फलन सतत होगा। तो अभी हम इन दो बिंदुओं की बात करेंगे तो ठीक है, तो प्रश्नानुसार x is equal to two पर, ठीक है, x is equal to two पर फलन सतत है। फलन तो सभी पे सतत है ना, फल एक सतत फलन है तो मतलब उस पर भी सतत होगा, सिंपल सी बात है। तो हम क्या बोलेंगे कि एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर एफ ऑफ टू। ठीक है, और हमें पता है L H L R H L पे अलग अलग वैल्यूज है, तो हम सिर्फ एल एच एल और आर एच एल की ही बात करेंगे। और इसको मैं डायरेक्ट करूं क्या, लिमिट डायरेक्ट लिख देता हूं। ठीक है, limit x tends to two minus, two minus पे हमारे पास डायरेक्ट कितना है, फाइव है। एफ एक्स नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है, एक एक स्टेप छोड़ दे रहा हूँ। कौन सा स्टेप छोड़ रहा हूँ वो भी बता रहा हूँ, ये वाला स्टेप छोड़ रहा हूँ मैं, डायरेक्ट ये वाला लिख रहा हूँ। <laughs> तो x का कुछ भी मान रखो फाइव ही आएगा। आर एच एल की बात करूंगा तो limit x tends to two plus, two plus पे ए एक्स प्लस बी है, ए एक्स प्लस बी, तो बस यहाँ पे x की जगह टू, तो ये हो जाएगा टू ए प्लस बी, है कि नहीं। हमें पता है ये दोनों बराबर हैं, तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि भाई टू ए यहाँ पे लिख सकते हो आप, समीकरण एक बोल सकते हो उसको। ठीक है, कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पे मैं, तो समीकरण एक से तो ये हो जाएगा बच्चे टू ए प्लस बी बराबर फाइव। ठीक है, ये समीकरण नंबर दो दे दो उसको। यहाँ से एक और उठा लो भाई, यहाँ से हम बोल सकते हैं कि भाई x is equal to दस पर फलन सतत है, फलन सतत है। अब x is equal to दस पे अगर फलन सतत है तो हम क्या बोलेंगे बच्चे, यहाँ पे हम बोलेंगे कि एल एच एल बराबर आर एच एल बराबर एफ ऑफ दस, हाँ या ना। जब ये बात कर रहे हैं तो देखो जरा x लेस देन दस पे अलग फलन है, ग्रेटर देन पे अलग है, तो हम एल एच एल और आर एच एल को ले लेंगे यहाँ पे। तो एल एच एल जब लेंगे तो लेंगे limit x tends to ten minus दस से कम, दस के कम पे फलन क्या है ए एक्स प्लस बी बराबर, यहाँ पर दस पुट कर देंगे अपन तो ये हो जाएगा टेन ए प्लस बी।
इसके बाद आर एच एल की हम बात करेंगे यहाँ पे, तो ये आ जाएगा limit x tends to ten plus, ठीक है, टेन प्लस, टेन प्लस पे कितना है, इक्कीस है, तो अब x का चाहे जो भी मान रख दो इक्कीस ही रहने वाला है ये। इसको समीकरण दो भी दे सकते हो, समीकरण तीन दे सकते हो भाई इसको, इसका नाम दे दो समीकरण तीन। तो यहाँ पे हम लिख देंगे समीकरण तीन से, समीकरण तीन से, समीकरण तीन से हमें पता चल गया कि टेन ए प्लस बी बराबर इक्कीस हो गया, और इसको समीकरण चार दे दो। अब समीकरण दो और चार को सॉल्व करेंगे तो उत्तर आ जाएगा। तो चलो भाई सॉल्व कर लेते हैं। फाइनली लिखेंगे हम समीकरण, समीकरण दो व चार से क्या क्या है, तो ये है टू ए प्लस बी बराबर फाइव और टेन ए प्लस बी बराबर कितना था, इक्कीस। हाँ ठीक है, तो ये है, चाहे तो हम इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं ताकि हम इसको सॉल्व कर लें। टू ए प्लस बी बराबर फाइव है ना, माइनस कर देते हैं, माइनस करेंगे तो यहाँ बचेगा एट ए, ये कट जाएगा, और यहाँ पे बचेगा मेरे पास कितना, सोलह। तो ए बराबर तो मेरे पास दो आ गया, ए बराबर दो किसी में भी रख दो, तो समीकरण एक से कर देते हैं, समीकरण दो से कर लेते हैं, ये रहा समीकरण दो, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा मेरे पास दो गुणे दो प्लस बी बराबर पाँच, तो बी बराबर कितना आ गया मेरे पास वन। तो ए और बी के जो मान चाहिए थे वो मुझे मिल चुके हैं, यस और नो। हाँ भाई, ए बराबर दो आ गया और बी बराबर कितना आ गया वन। तो मिस्टर खान ने बिल्कुल सही बताया है, बहुत बढ़िया यार बच्चे, वेरी गुड। बाकियों का भी आ गया, जितने बच्चों ने ये निकाल लिया है, मेरे साथ में निकाला है या अकेले में करके निकाला है, मेरे ख्याल से सबको बातें समझ में आ गई होंगी। अनामिका ने भी बहुत जल्दी आंसर कर दिया है। सो ए का मान फाइव माइनस बी बटा दो है और बी का मान वन है, तो बी का मान अगर वन रखोगे तो ए का मान ढाई आ जाएगा, जो कि गड़बड़ है। तो अनामिका एक बार आंसर ज़रूर चेक कीजिएगा अपना, ठीक है। मैथ्स मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है, चलो बहुत बढ़िया। सो, मेरे ख्याल से सबको समझ में आ गया, बहुत बढ़िया यार, ठीक है। तो इस तरीके से हमने कर लिया। अब हमारे पास कुछ संयोजित फलन है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे हमें इनकी सततता को प्रूव करना है, सिद्ध करना है, ठीक है, इनकी सततता को सिद्ध करना है, यहाँ पे दर्शाना है हमें। तो संयोजित फलन के अगेन हमने प्रमेय पढ़ी थी, जब हमने एग्जाम्पल्स किए थे तब एक प्रमेय पढ़ी थी कि अगर दो फलन क्या है बच्चे, अगर दो फलन क्या है, अगर दो फलन मेरे सतत फलन है, ठीक है, अपने अपने प्रांत में, यदि दो फलन अपने अपने प्रांत में सतत फलन है तो उनसे उनके द्वारा जो संयोजित फलन हमें प्राप्त होगा, ठीक है, जो कॉम्पोजिट हमेरे को जो फंक्शन प्राप्त होगा, ठीक है, वो भी हमारा क्या होगा, सतत होगा, यानी कंटिन्यूअस होगा। तो ये हमारे पास रहता है। अब यहाँ पर हमें पहचानना होता है कि भाई किस तरीके से हम जाने कि संयोजित फलन किस प्रकार है। तो आपको क्या पता है, आपको पता है कॉस एक्स है कि नहीं, आपको कॉस एक्स स्क्वायर जैसा कुछ नहीं पता, आपको इसके द्वारा कुछ ये कुछ नहीं पता कि ऐसा कुछ होता है, आपको कॉस एक्स पता है। तो आप क्या करोगे ना, आप यहां पर लिखोगे भाई जी एक्स और एच एक्स, दो चीजें आप मानोगे यहाँ पे। क्या मानोगे भाई, जी एक्स और एच एक्स, जी एक्स और एच एक्स, क्या मानोगे भाई, जी एक्स और एच एक्स। अब मुझे बताओ यहाँ पे जी एक्स को क्या मानना है और एच एक्स को क्या मानना है, सिंपल सी कहानी है। तो भाई जो इसके अंदर दिख रहा है ना, ये अंदर, बस यही वाला जी एक्स मान लो, और कॉस और इसको हटा के एक्स बना दो, तो ये हो गया कॉस एक्स, खत्म, क्लियर। तो यहाँ पे जी एक्स और एच एक्स आपको मानना पड़ेगा। जी एक्स और एच एक्स कैसे मानोगे, तो जो कॉस एक्स होता था ना, एक्स, तो एक्स की जगह पे एक्स स्क्वायर है, उसको जी एक्स मान लो, और बाकी फिर जो है ना उसको एक्स कॉस एक्स मान लो, जैसे होता था साइन एक्स होता था, है ना, बिल्कुल वैसा का वैसा ही। तो आपने जी एक्स और एच एक्स मान लिया। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि भाई जी एक्स के बारे में बात करेंगे। जी एक्स क्या है मेरे पास, तो जी एक्स क्या है, एक्स स्क्वायर, ठीक है, एक बहुपद फलन है, ठीक है, एक बहुपद, या फिर हम यहाँ पे बोल सकते हैं बहुपद फलन सतत होते हैं, ठीक है, या बहुपद फलन अपने प्रांत में सतत होता है। तो यहाँ पे तो प्रांत देके नहीं रखा है, और यहाँ पे हम बोल सकते हैं एक्स स्क्वायर एक बहुपद फलन है मेरे पास, ठीक है, पॉलिनोमियल फंक्शन है, और ये हमेशा की हमेशा क्या रहने वाला है आपका, आ, क्या रहने वाला है बच्चे, ये सतत होने वाला है। फिर एच एक्स की हम बात करेंगे, H x cos x, cos x के बारे में भी हम चर्चा कर चुके हैं, कॉस एक्स है हमारे पास, ठीक है, और ये इनटू में ही है, तो कॉस एक्स भी क्या होगा बच्चे, ये भी सभी अपने सभी बिंदुओं पर प्रा-, सब, क्या होगा हमारा, सतत होगा। तो कोसाइन फलन भी क्या होते हैं बच्चे, कोसाइन फलन, ठीक है, सभी वास्तविक संख्या के लिए क्या है, सभी वास्तविक वास्तविक संख्या है अपने प्रांत में सतत है, ये भी लिख सकते हो। अब दो फलन अगर मेरे सतत हैं तो इनके द्वारा प्राप्त संयोजित फलन, अब इनके द्वारा प्राप्त संयोजित फलन क्या होगा, hog, hog x, hog x बोले तो h of g x, h of g x, h of g x, इसको ऐसे पढ़ते हैं एच ऑफ जी एक्स, यानी कि एच के अंदर जी एक्स आ जाए, एच के अंदर जी एक्स आ जाए। जी एक्स क्या है, जी एक्स है एक्स स्क्वायर, यानी कि जहां जहां पर भी एक्स है वहां वहां पर क्या आ जाए, एक्स स्क्वायर आ जाए। जहां जहां पर भी क्या है बच्चे, जहां जहां पर भी एक्स है वहां पर क्या आ जाए, एक्स स्क्वायर। तो बस यहां पर आप वैल्यू जैसे ही रखोगे तो यहां पर ये आ जाएगा बच्चे मेरे पास कॉस, कॉस और एक्स की जगह पे क्या आ जाएगा, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो ये आ गया मेरे पास एक्स स्क्वायर। और ये है क्या, ये क्या है, ये एफ एक्स है, ये आ गया एफ एक्स।
तो भैया ये है संयोजित फलन, किसका, h और gx का, hx और gx का संयोजित फलन है बच्चे, समझ पा रहे हो कि नहीं ध्यान से, ठीक है। हॉग एक्स क्या आ गया मेरे पास, h और gx का संयोजित फलन। तो हमारी परिभाषा, हमारा प्रमेय क्या बोलता था कि यदि दो फलन संयो, अगर दो फलन मेरे क्या हैं, सतत हैं, अपने अपने प्रांत में सतत हैं, तो उनसे प्राप्त जो संयोजित फलन होगा वह भी सतत होगा, और उनसे प्राप्त जो संयोजित फलन है वो क्या है, एफ एक्स। इसका मतलब एफ एक्स भी क्या होगा, सतत, ठीक है। तो यहाँ पे बस लास्ट में आपको जो है एक छोटी सी लाइन लिख देनी है, ठीक है। चूंकि चूंकि जी एक्स एच एक्स अपने प्रांत में सतत हैं या सतत हैं भी लिख सकते हैं, अतः अतः हॉग एक्स बराबर एफ एक्स भी सतत होगा, ठीक है। ब्रैकेट में लिख सकते हो प्रमेय से, क्लियर। तो इस तरीके से हमने बड़े ही प्यार से क्वेश्चन किया। अब इसी तरीके से बाकी सारे क्वेश्चन है। मुझे बताएगा कोई यहाँ पे कि जी एक्स और एच एक्स को क्या लेंगे? कोई मुझे बताएगा यहाँ पे जी एक्स और एच एक्स को क्या लेंगे बच्चे? जी एक्स को क्या लेंगे और एच एक्स को क्या लेंगे? दिमाग लगाओ अपना और बताओ मुझे क्या होगा यहाँ पे। जी एक्स और एक्स एच एक्स। तो मैंने आपको क्या बताया था कि देखो कि नॉर्मली आप मॉड मॉड कैसा देखते हो, मॉड एक्स देखते हो आप, मॉड कॉस एक्स नहीं देखते हो कभी भी। आप ये मॉड लिखा हुआ है, ये ब्रैकेट नहीं है, आप हमेशा मॉड एक्स देखते हो, आप कभी मॉड कॉस एक्स नहीं देखते हो। तो आपको ये देखना पसंद है, लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर कॉस एक्स है, तो बस इसको कॉस एक्स को यहां लिख दो। यहां पर मॉड एक्स होना चाहिए था लेकिन कॉस एक्स है, अंदर कॉस एक्स है, तो कॉस एक्स को आप जी एक्स मान लो और ये मॉड एक्स आ गया मेरे पास, खत्म। जैसे हमने पिछले वाले क्वेश्चन में क्या किया था, मुझे कॉस एक्स देखना पसंद है, एक्स स्क्वायर नहीं, तो एक्स स्क्वायर मुझे पसंद नहीं है, तो ये मैं यहां लिख दूंगा जी एक्स की जगह पे, और यहां पर जो पसंद है कॉस एक्स वो यहां लिख दिया। यहां पर इस क्वेश्चन में मेरे पास मॉड एक्स देखना पसंद है, मेरे को मेरे को मॉड कॉस एक्स देखना पसंद नहीं है, मॉड एक्स देखना पसंद है, तो भाई मॉड एक्स की जगह पे क्या है, कॉस एक्स है, तो एक्स कॉस एक्स को यहां लिख दिया हमने और ये मॉड एक्स मेरा सुकून से। अगला क्वेश्चन, अगर मैं इसकी बात उस पर भी आएंगे आगे, ठीक है, उसको भी करेंगे अपन। यहाँ पे आपको साइन एक्स देखना पसंद है, हाँ या ना, ये साइन मॉड एक्स है, आपको साइन एक्स देखना पसंद है, तो जी एक्स क्या लिखोगे यहाँ पे? पहले हम जी एक्स और एच एक्स लिखना सीख लेते हैं, उसके बाद तो सॉल्यूशन तो हम सब जानते हैं कैसे करना है। कोई मुझे बताएगा यहाँ पे, यहाँ पे जी एक्स किसको मानेंगे और एच एक्स किसको मानेंगे सभी बच्चे?
एक बार सारे जी एक्स और एच एक्स मान लेते हैं, फिर तो सबकी सेम कहानी है, फिर तो कुछ बचा ही नहीं है ना। जी एक्स और एच एक्स कैसे मानोगे? आपको साइन एक्स देखना पसंद है, लेकिन एक्स की जगह पे क्या है? मॉड एक्स। आपको साइन एक्स देखना पसंद है, लेकिन एक्स की जगह पे क्या है? मॉड एक्स, तो जी एक्स को मॉड एक्स मानेंगे और बस जो साइन एक्स था वो साइन एक्स ही रहने देंगे। समझ पा रहे हो कि नहीं? देखिए कितने बच्चों ने सही बताया है या सही चूज किया है। आपको क्या देखना पसंद है? आपको साइन एक्स देखना पसंद है, लेकिन साइन एक्स की जगह पे मॉड एक्स है, तो वो मॉड एक्स को जी एक्स मान लेंगे और जो हमें पसंद है वो हम नीचे लिखेंगे। एच एक्स वो लिखेंगे जो हमें पसंद है, मतलब जो हम देखते हैं अभी तक, ठीक है। नहीं तो कोई यहाँ पे बोले सर मेरे को तो साइन कॉस एक्स भी पसंद नहीं है, मेरे को तो कॉस इनवर्स एक्स पसंद है, मैं तो वो लिखूंगा, ऐसा नहीं। <laughs> पसंद मतलब कि हम क्या देखते आए हैं अभी तक, ठीक है। समझ पाए क्या? जितने बच्चों को ये बात समझ में आ गई अंगारे लगा दो, क्योंकि अगला वाला फिर आप ही से करवाने वाला हूं मैं। अभी हम ये वापस सॉल्व करेंगे पूरा का पूरा। जितने बच्चों को जो बात मैं यहाँ बताना चाह रहा हूँ यार समझ में आ गई, अंगारे लगा देना, कमेंट सेक्शन में भी बता देना जो ऑफलाइन में देख रहे हैं इसको फिर, ठीक है। ये बात अगर समझ में आ गई है तो चलो, बात मेरे ख्याल से सबको समझ में आ ही गई है। अब मुझे बताओ यहां पे क्या होगा, यहां पे जी एक्स क्या होगा और एच एक्स क्या होगा? हम्म चलो देखें कितने बच्चों को समझ में आ गया। जी एक्स क्या होगा और एच एक्स क्या होगा? हम्म बोले सर ये तो चीटिंग है। अच्छा विवेक कह रहे हैं सर जी एक्स होगा मॉड एक्स और एच एक्स क्या होगा? विवेक कह रहे हैं कि जी एक्स होगा मॉड एक्स और एच एक्स क्या होगा? और एच एक्स हो जाएगा आपके पास एक्स प्लस वन मॉड के अंदर। इसके अंदर भी ज्यादा दिमाग नहीं लगाना था, पूछो क्यों? क्योंकि ये आपका जी एक्स माइनस एच एक्स के रूप में है। <laughs> बहुत बढ़िया, ठीक है विवेक, बहुत बढ़िया यार, सुपर यार, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो आप लोगों ने जी एक्स एच एक्स पहचानना सीख लिया। अब इसके बाद क्या बचा आपके पास? इसके बाद आपके पास कुछ नहीं बचा। इसके बाद बस आपको हॉग करना है, हमेशा हॉग निकालना है। फिर आप जैसे अगर इस, इस तरीके से निकालते हैं तो हॉग निकाल लीजिए, हॉग, हॉग एक्स, हॉग एक्स निकालेंगे तो इसका मतलब होगा एच ऑफ जी एक्स, यानी कि एच के अंदर जी एक्स, मतलब एच के अंदर जी एक्स मतलब कॉस एक्स, इसका मतलब ये हुआ कि जहां जहां पर भी x है वहां वहां पे मैं cos लिख दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है मेरे पास मॉड x है और x की जगह पे मैं क्या लिख दूंगा cos x, और ये किसके बराबर है, f ऑफ x के बराबर है। मैं क्या जानता हूं, मैं जानता हूं कि भाई ये फलन सतत है, है ना, ये क्या है मेरा सतत है, जानता हूं कि नहीं। मैं जानता हूं मॉड x भी सतत होता है, ये सब हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं, है ना। सभी वास्तविक बिंदुओं के लिए ये भी सतत है, ये भी सतत है, तो इनका जो जो मेरा एफ एक्स होगा बच्चे, यानी इनका जो संयोजित फलन मिलेगा एफ एक्स भी क्या हो जाएगा मेरा सतत हो जाएगा। तो ये मेरा सततता प्रूफ हो गई। इसके अंदर मुझे एक्स्ट्रा कुछ प्रूफ करने की जरूरत नहीं है, मैं मैं जानता हूं कि ये मेरा सतत होता है। आगे बढ़ जाते हैं, इसके बारे में बात करेंगे तो फिर से हॉग एक्स निकालेंगे, क्योंकि हमने इसको उसी तरीके से ही लिखा है। यहाँ पे <coughs> रटना नहीं है बिल्कुल भी, है ना, जो मैंने एक टेक्निक समझाई उस टेक्निक से सॉल्व करना है, क्योंकि अगर ये आप ऊपर नीचे भी अगर आप सिलेक्ट कर लेते हो ना, तो बस यहाँ पे हॉक की जगह गॉफ गॉह कर दोगे बस, है ना, एच ओ जी की जगह जी ओ एच कर दोगे, सिंपल, इतना ही करना है आपको। अगर आप उल्टा सीधा कर लेते हो तो बस इतना ही करना है, इतना ध्यान रखना है, आंसर तब भी आएगा आपका। तो एच जी एक्स की जगह पे क्या रख देंगे भाई, मॉड एक्स, है ना, और इसका मतलब क्या हुआ कि एच ऑफ एक्स की जगह है साइन एक्स, ठीक है, साइन एक्स, लेकिन ये यहां पर एच ऑफ एक्स है, यहां पर एच ऑफ मॉड एक्स है, तो एक्स की जगह पे साइन, यहां पे क्या आ जाएगा, मॉड आ जाएगा, और ये किसके बराबर है, ये एफ एक्स के बराबर है। हमें पता है क्या, हमें पता है कि भाई ये सतत है, है कि नहीं, हमें पता है साइन एक्स सतत होता है। अगर ये दोनों सतत हैं तो भाई एफ एक्स भी क्या हो जाएगा मेरा, सतत है। क्लियर है कि नहीं। संयोजित फलन भी क्या हो जाएगा मेरा, सतत हो जाएगा। बहुत बढ़िया यार, आगे बढ़ जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन है बच्चे हमारी क्लास का आज का, ठीक है। इसके बाद आपके डाउट्स ले लूंगा अगर कोई डाउट होंगे आपके तो। <clears throat> ये तो आपका संयोजित फलन भी नहीं है, ये तो आपका वो है ऑपरेशन, संक्रियाएं हैं, फलनों के ऊपर संक्रियाएं। तो भाई जी एक्स मेरा क्या है, एक सतत फलन है, ठीक है। यहाँ पर भी मॉड एक्स आपको पता है, मॉड एक्स प्लस वन लिखो माइनस वन लिखो, ये भी क्या होगा मेरा, सतत है। अब चूंकि ये दोनों अपने अपने प्रांत में मेरे सतत फलन है यहाँ पर, ठीक है, तो मुझे क्या पता चल गया भाई कि ये भी सतत है, ये भी सतत है, तो एफ एक्स बराबर g x plus h x भी क्या हो जाएगा मेरा, सतत है, हाँ या ना। अब चूंकि एफ एक्स भी मेरा सतत है, सॉरी यहाँ पे माइनस है, sorry, g x minus h x भी क्या हो जाएगा मेरा, सतत हो जाएगा। और चूंकि अब ये भी सतत है बच्चे, ठीक है, चूंकि ये भी सतत है, अब ये भी सतत है, तो उससे मुझे क्या पता चला कि भाई यहाँ पर क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एफ एक्स बराबर ये द्वारा परिभाषित फलन है, इसके सभी असांतत्य बिंदुओं को ज्ञात करना है। तो अगर ये फलन मेरा सभी जगह पे सतत है तो मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, मैं यहां पर क्या लिखूंगा भाई, मैं यहां पर लिखूंगा कि कोई असांतत्य बिंदु नहीं है, असांतत्य बिंदु नहीं है। बात समझ में आ रही है कि नहीं? हाँ, क्लैरिटी है, यस और नो? तो बच्चे मैं आपके लिए यहाँ पर ये आपका क्वेश्चन हो गया यार, है ना, ये आपका क्वेश्चन हो गया क्वेश्चन नंबर 34। बस यहाँ पे आपको लिख देना है मॉड एक्स जो है, जो होगा आ, सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत है। इसी तरह ये भी सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत है। तो एफ एक्स बराबर g x minus h x भी सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत होगा। चूंकि सभी वास्तविक संख्याओं के लिए सतत है तो असांतत्य का कोई भी बिंदु नहीं, क्योंकि हमें असांतत्य बिंदुओं को ज्ञात करने की यहाँ बात की गई थी। तो आगे कुछ सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं। और यहीं पे ही हमारा जो है 5.1 एक्सरसाइज यानी पूरे 34 क्वेश्चन खत्म होते हैं। किसी का भी डाउट हो तो मैं यहाँ पे डाउट ले सकता हूँ फटाफट से, नहीं तो आज की सेशन यहीं खत्म करते हैं, ठीक है। और मैंने आप लोगों को जो है होमवर्क के रूप में हाँ होमवर्क के रूप में मैंने आपको क्या बताया था भाई कि आपको बताना है मुझे, आपको मुझे क्या बताना है भाई, खुल जा सिम सिम, अच्छा अच्छा हाँ, त्रैमासिक परीक्षा, आपकी त्रैमासिक परीक्षा में आपका बोर्ड कौन सा है, कितने चैप्टर्स आने वाले हैं और कब से एग्जाम है, ये बात अगर आपको पता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे ये सब, ठीक है। क्लैरिटी? सो बहुत बढ़िया यार, जिन जिनको मज़ा आया यार सेशन ज़रूर लाइक कर देना और कमेंट करके भी बता दिया करो कि किस तरह से लगा आपको आज का सेशन, ठीक है। और नेक्स्ट सेशन यार और ऑलवेज इम्प्रूव्ड ही रहने वाला है और सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं, इम्प्रूव्ड ही मिलने वाली हैं यहाँ पर। इसका पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, उसको भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, take care, bye bye.